हेलो एवरीवन, आज हम स्टैटिस्टिक्स फॉर Economics इसमें introduction जो है उसे समझने की कोशिश करेंगे बिल्कुल आसान शब्दों में। समझना इसलिए कह रहे हैं कि कुछ स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आता, कई बार नए स्टूडेंट्स होते हैं तो बात वहीं पे चल रही है। Meaning of statistics in plural sense. Plural sense और सिंगुलर सेंस में दो तरह से हमारी स्टैटिस्टिक्स का शब्द हम प्रयोग में लाते हैं, ये वर्ड जो है प्रयोग में हम लाते हैं। तो सबसे पहले बात आती है कि प्लूरल सेंस में हम स्टैट्स को क्यों यूज़ करते हैं, किस लिए यूज़ करते हैं, इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो प्लूरल सेंस जो होता है it is a collection of numerical facts. ये न्यूमेरिकल फैक्ट्स का कलेक्शन होता है, यानी कि हमारे जो न्यूमेरिकल फैक्ट्स हैं, तथ्य हैं, उनका कलेक्शन होता है। जैसे कोई आप डेटा कलेक्शन करते हो, जैसे आपने जनसंख्या का डेटा कलेक्ट किया है, पॉपुलेशन का डेटा कलेक्शन जो होता है उस उसको भी हम क्या कह सकते हैं, स्टैटिस्टिक्स कह सकते हैं प्लूरल सेंस में। अब यहाँ देखो कि meaning of statistics in plural sense, क्या मीनिंग है इसका। ये collection, presentation, analysis and interpretation of quantitative information को बताता है। तो यहाँ पर आपको चार चीज़ें दिखेंगी। सबसे पहले डेटा कलेक्शन, किसी भी इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए हम डेटा कलेक्शन करते हैं, फिर उसका प्रेजेंटेशन करते हैं। आपने बार ग्राफ ईटीसी देखे होंगे या फिर ग्राफ देखा होगा। फिर हम उसका एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस में आपको हम बाद में समझाएंगे कि किस तरह से इसका एनालिसिस किया जाता है, विश्लेषण कैसे किया जाता है। फिर हम इंटरप्रिटेशन ऑफ जो हमने कलेक्शन किया उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं, उसे हम लागू करते हैं कि क्या ये डेटा हमारे लिए सही है या नहीं है, या कैसा होना चाहिए इस ग्राफ को, और कई सारे इसमें विश्लेषण करते हैं। बात आती है कि इसकी डेफिनेशन क्या है। प्लूरल सेंस में जब हम स्टैट्स का प्रयोग करते हैं तो इसकी डेफिनेशन क्या है। It means aggregate of facts affected to a marked extent of multiplicity of causes numerically expressed, enumerated or estimated according to reasonable standard of accuracy, collected in a systematic manner for predetermined purpose. हम जब भी कोई डेटा कलेक्शन करते हैं किसी भी इकोनॉमिक एक्टिविटी का, तो हम सबसे पहले एक पर्पस ले लेते हैं कि हम इसे कलेक्ट क्यों कर रहे हैं इस डेटा को।
बिना पर्पज़ के हम कोई भी डेटा कलेक्शन इसमें नहीं करते हैं। हम पर्पज़ लेकर के डेटा कलेक्ट कर लेते हैं, फिर हम उसे सिस्टमेटिक मैनर से कलेक्ट करते हैं और फिर उसके, उसका प्रेजेंटेशन होता है, एनालिसिस होता है और इंटरप्रिटेशन। ये बाद में आती हैं चार चीज़ें, एक दो तीन और चार चीज़ें कब आती हैं? डेटा कलेक्शन का पर्पज़ निर्धारित करने के बाद आता है ये। सबसे पहले हम कलेक्ट करते हैं, फिर हम प्रेजेंट करते हैं, फिर एनालिसिस करते हैं और फिर इंटरप्रिटेशन होता है। तो सी पी ए आई को समझ लीजिए, बस सी पी ए आई को यदि आप समझ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि प्लूरल सेंस में हम स्टैट्स का प्रयोग कब करते हैं। अब इकोनॉमिक की कली जब हम बात करते हैं तो हमारी, हमारा क्वेश्चन आता है कि कंज्यूमर किसे कहते हैं। साधारण भाषा में उपभोक्ता हैं। हम सभी कंज्यूमर हैं किसी न किसी सामान के, किसी वस्तु के, गुड्स के या किसी सर्विस के। तो हम क्या हुए? कंज्यूमर हुए। तो a person who buys goods and services for the satisfaction of human wants is called consumer. हम अपनी आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए जब कोई भी सामान का प्रयोग करते हैं तो हम क्या हुए? हम हुए कंज्यूमर। कंज्यूमर यानी Hindi में हम इसे कहते हैं उपभोक्ता, किसी भी सामान को उपभोग करने वाला व्यक्ति। अब आता है producer. A person who produces goods, जो भी सामान को बनाने वाला होता है उनसे क्या कहते हैं? प्रोड्यूसर कहते हैं। आप फिल्म का प्रोड्यूसर आपने सुना भी होगा, तो फिल्म के निर्माण को करने वाला फिल्म निर्माता क्या कहा जाता है? प्रोड्यूसर कहा जाता है। उसी तरह से किसी वस्तु का भी निर्माण कर सकता है। Service holder, a person who is working in a job. कोई भी व्यक्ति जब जॉब करता है तो उसे क्या बोलते हैं? सर्विस होल्डर। सर्विस प्रोवाइडर, जो सर्विस प्रोवाइड करवाता है और हमें पेमेंट देता है। उसके बाद आता है economic activity. Activities undertaken for monetary gain और अर्न इनकम। जब हम पैसे कमाने के लिए, अर्निंग के लिए कोई भी एक्टिविटी करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? इकोनॉमिक एक्टिविटी कहा जाता है। आर्थिक क्रिया हम इसे Hindi में बोलते हैं। आर्थिक क्रिया क्या है? अर्थ, अर्थ यानी धन, धन कमाने के लिए किया गया कार्य। कोई जॉब करता है, कोई कुछ सामान बना करके सेल करता है, तो वो सब क्या है? आर्थिक क्रियाएं हैं जो हम अपने अर्निंग के लिए करते हैं, पैसे कमाने के लिए करते हैं। पैसे कमाने के लिए जो कार्य नहीं करते हैं, जैसे घर में कार्य करते हैं, तो वो फिर इकोनॉमिक एक्टिविटी में नहीं आता है। आ, फिर आता है economics is divided into three parts. हम Economics को तीन भागों में बांटते हैं। तो सबसे पहला हमारा क्या है? कंजम्पशन, दूसरा है प्रोडक्शन, तीसरा है डिस्ट्रीब्यूशन। हम इन तीनों के अंतर्गत पूरे Economics को पढ़ लेंगे। कैसे? देखो, कंज्यूमर है कंजम्पशन करता है, प्रोड्यूसर है प्रोडक्शन करता है, फिर डिस्ट्रीब्यूशन गवर्नमेंट करती है, यानी कि वितरण जिसे कहा जाता है, सामान का वितरण जो होता है, वस्तुओं का वितरण है, सर्विसेज का वितरण है, वो कौन करता है? सरकार करती है। अब बात आती है कि कंजम्पशन क्या है। In consumption we study wants, their origin, nature and characteristics and the law of law governing them. Consumption में क्या है? उपभोग किसे कहते हैं। देखो, उपभोक्ता जो करता है, कंज्यूमर क्या करता है? कंजम्पशन करता है। कंजम्पशन में किस किस का स्टडी करेंगे कि हमें क्या चाहिए, वो सामान कहाँ से आया, उसकी प्रकृति कैसी है, उसकी विशेषताएं कैसी हैं, यानी कि जो हम भी उपभोग कर रहे हैं उसकी नेचर कैसी है और उसकी विशेषताएं क्या क्या हैं। कंजम्पशन की, उपभोग कैसा है हमारा, कंजम्पशन कैसा है, ये सब हम किस में देखते हैं? कंजम्पशन में देखते हैं। प्रोडक्शन की बात आती है तो it refers to all activities which are undertaken to produce goods and services for generation of income and satisfaction of wants. सबसे पहले क्या चीज़ ध्यान रखेंगे कि वांट्स के सेटिस्फेक्शन के लिए जिन भी सामान का निर्माण कर दिया जाता है वो क्या कहा जाता है? प्रोडक्शन कहा जाता है। यानी वांट्स के सेटिस्फेक्शन के लिए जो बना दिया गया, और इनकम का जनरेशन भी होगा, इससे कुछ बनाएंगे सामान तो सेल होगा, सेल होगा तो हमारी इनकम होगी, इनकम बढ़ेगी, इंक्रीज होगी, इसीलिए तो हम सामान बनाते हैं। तो जो सामान आय की उत्पत्ति के लिए बनाया जाता है, इनकम जनरेशन के लिए बनाया जाता है, उसे क्या कहा जाता है? उसे प्रोडक्शन कहा जाता है। मुझे लगता है कि आपको कंजम्पशन और प्रोडक्शन क्लियर हो गए होंगे। उसके बाद देखो डिस्ट्रीब्यूशन आ जाता है। हम इसी में तीनों चीज़ें पढ़ रहे हैं, Economics को हम तीन चीज़ों से पढ़ रहे हैं। कैसे पढ़ रहे हैं? कंजम्पशन से, प्रोडक्शन से और हम पढ़ रहे हैं डिस्ट्रीब्यूशन से। तो पूरा Arthshastra किस पे टिका हुआ है? सी पी डी पे टिका हुआ है। इस पे याद रख लीजिएगा, सी पी और डी। तो कंजम्पशन, प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। अब आता है सवाल कि डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, ये डी क्या है? Economic activity which studies how income generated from the production process is distributed among the factors of production. अब देखो वितरण में कई सारी चीज़ें आती हैं, डिस्ट्रीब्यूशन में कई सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन जो how income generated from the production, हमने कुछ प्रोडक्ट बनाया, प्रोडक्शन किया हमने किसी भी सामान का या किसी सर्विस का, तो उसमें फैक्टर्स जो हैं हमारे, जो फैक्टर्स लगे हैं, चार फैक्टर्स हमारे प्रोडक्शन में लगते हैं, लैंड है, लेबर है, कैपिटल है और एंटरप्रेन्योरशिप। ये चारों चीज़ें जो हैं हमारे प्रोडक्शन में लगती हैं।
Land, labour, capital and entrepreneurship. तो इन चारों में कैसे बटा, हमने जो भी इनकम जनरेट की किसी सामान को बना करके, वो इन चारों को कितनी कितनी मिली। डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इनके बीच में उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, कितना हुआ, क्यों हुआ, ये सब स्टडी को कौन करता है, Economics करता है। यानी इन सब की स्टडी किसके अंतर्गत आ जाती है, Economics के अंतर्गत आ जाती है। डेटा क्या है? Data economic facts in terms of numbers. Economic facts होते हैं, जब हम किसी संख्या में उसको व्यक्त करते हैं ना, तब उसे क्या कहा जाता है, डेटा कहा जाता है। आपने सुना है डेटा कलेक्शन, डेटा कलेक्शन। अब देखो, डेमोग्राफिक डेटा जब हम कलेक्ट करते हैं, पॉपुलेशन से रिलेटेड डेटा कलेक्ट करते हैं, तो इकोनॉमिक फैक्ट क्या हुआ, पॉपुलेशन हुआ, और उसे उसे कलेक्ट कैसे करेंगे, इतने लाख में है, यहाँ की पॉपुलेशन इतने हज़ार में है, तो वो क्या हो गया, न्यूमेरिकल फैक्ट हो गया। या टर्म्स ऑफ नंबर्स में हम जब किसी चीज़ को कलेक्ट करते हैं तो उसे डेटा कलेक्शन बोला जाता है, डेटा बोला जाता है। अब यहाँ पर देखिए, उसके बाद आपका आ जाता है कि इम्पोर्टेंस ऑफ स्टैटिस्टिक्स, क्या ज़रूरत है कि हम डेटा कलेक्ट करें, क्यों हम डेटा कलेक्ट करते हैं, हमें क्या नीड हुई, क्या इम्पोर्टेंस है, तो किस लिए होता है इम्पोर्टेंस टू द गवर्नमेंट. सबसे पहले गवर्नमेंट को ज़रूरत पड़ती है, क्यों कर पड़ती है, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, एफिशिएंट फंक्शनिंग ऑफ डिपार्टमेंट, जितने भी डिपार्टमेंट हैं वो डेटा पर आधारित होते हैं। Or it collect data to fulfil its welfare objective. सरकार का उद्देश्य क्या होता है कि जनता का वेलफेयर करे, और सब वेलफेयर का जितना भी फंड होता है वो किस पर आधारित होता है, डेटा कलेक्शन पर आधारित होता है। दूसरा क्या है, Economics में हम डेटा की हमें ज़रूरत क्यों होती है, तो statistics helps in making economic laws like law of demand, मांग का सिद्धांत, एंड कॉन्सेप्ट ऑफ इलास्टिसिटी। ये चीज़ें आपको जब समझ में आएंगी जब आप इसे पढ़ोगे, इलास्टिसिटी क्या है, हम इसे सरल भाषा में लोच कहते हैं, इलास्टिसिटी कहते हैं, डिमांड, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। तो मांग का नियम, मांग का नियम क्या कहता है कि जैसे वस्तु की कीमत बढ़ेगी तो उसकी मांग कम हो जाती है, यानी कि दोनों में विपरीत संबंध होता है। ये आपको शायद आपने टेंथ में भी पढ़ा होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा उन्हें हम पढ़ाएंगे कि लॉ ऑफ डिमांड क्या होता है, मांग का नियम क्या होता है। कॉन्सेप्ट ऑफ इलास्टिसिटी में भी ये स्टैटिस्टिक्स हमें हेल्प करता है। उसके बाद हमें किस में हेल्प करता है, it helps in understanding and solving economic problem. Economic problems होती हैं, क्या, क्यों, कैसे, कहाँ, किसका उत्पादन करें, कितना करें, है ना, वो सारी क्या समस्याएं होती हैं। उस वस्तु हमने कुछ बना लिया उसका प्राइसिंग कैसे करें, तो ये सारी हमारी समस्याएं होती हैं Arthshastra की, उन सब की सॉल्विंग में मदद करता है। It helps in studying market structure. Market structure को समझने के लिए भी हमारा डेटा हमारी काफ़ी हेल्प करता है। हमें इससे पता चलता है कि हमारी मार्केट में क्या ट्रेंड्स चल रहे हैं। ट्रेंड्स यानी उतार चढ़ाव, मार्केट में कितना, अ, अप जा रही है कि डाउन जा रही है, जिससे हमें, हमारे, हमें क्या चीज़ सीखने में मदद मिलती है कि हम क्या तो बनाएंगे, प्रोडक्शन किसका करेंगे, कितना करेंगे और कैसे करेंगे। तो ये सारी समस्याएं क्या होती हैं, किससे सॉल्व होती हैं, ये होती हैं सॉल्व डेटा से। डेटा हम कलेक्ट करते हैं उससे रिलेटेड और फिर हम इन सारी समस्याओं का सॉल्यूशन करते हैं। यहाँ देखो एक और इसका यूज़ है कि it helps in finding mathematical relation between variables. हमारा मैथमेटिकल रिलेशन जो होता है, हमारे विभिन्न च-, वेरिएबल्स होते हैं हमारी इकोनॉमी में अलग-अलग, इन्हें हम क्या बोलते हैं, चर भी बोलते हैं, वेरिएबल्स बोलते हैं। तो इन दो हमारे जो वेरिएबल्स होते हैं उनका आपस में क्या रिलेशन है उसको बताने के लिए मैं क्या काम आती है, स्टैटिस्टिक्स काम आती है। इसका हमारा यूज़ होता है स्टैटिस्टिक्स का। यहाँ पर देखो ये सारे प्रश्नों के आपको जवाब मिल चुके हैं कि define statistics in plural form, आपको ये डिफाइन करना है। इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है, सर्विस प्रोवाइडर क्या है, कंज्यूमर क्या है और what is meant by production, production किसे कहते हैं। ये आपको सरल भाषा में कोशिश की है समझाने की। और फिर उसके बाद ये एक एक मार्क्स के क्वेश्चन है, ये तीन मार्क्स के क्वेश्चन है कि define statistics in singular sense, how is statistics important in economics and statistic important to the government. Government के लिए कैसे है, अभी हमने बातचीत की थी। जो भी, जो भी हमारी नीतियाँ बनाई जाती हैं, पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं गवर्नमेंट की, वो सब किस पे डिपेंड करती हैं, स्टैट्स पर डिपेंड करते हैं। और जितने भी फॉर्मेशंस होते हैं या डिपार्टमेंट में जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं वो सारे डेटा कलेक्शन पर डिपेंड करते हैं। और जो गवर्नमेंट के ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, लोगों की भलाई का ऑब्जेक्टिव्स होता है उनका मेन, तो वहाँ पर भी स्टैट्स काम में लिया जाता है। स्टैटिस्टिक्स इम्पोर्टेंट होती है, यानी कि सरल भाषा में हम इसे डेटा बोल देते हैं, तो आम बोलचाल की भाषा में। यहाँ पर आज का हमारा चैप्टर जो है introduction ये समाप्त होता है इसके लिए, और आगे के जो वीडियोस हैं वो भी आते रहेंगे, तो आप देखते रहिए चैनल को। Thank you for watching.